किस तरीके से जो मस्भूथ कि आएगी पहले वो आपको हम बताएंगे लेखिन आपको बता दें खास्ता और से जो चाटर एरक्राफ्ट कॉंप्लेक्स है इसमें C-295 विमान का निर्मान किया जाएगा जी यहां इसी कॉंप्लेक्स में C-295 का जो विमान है उसका निर्मान हो और खास्ता और से आपको बता दें कि ये कैसे जो पूरी कवायद शुरू हुई थी 2021 के अगर हम बात करें तो कैबिनेट ने 56 परिवहन विमान की खरीद को मंजूरी दी थी शपन जो ऐसे विमान हमके मंजूरी दी गई तो आप अंधासा लगा सकते हैं कितना लाब उसके जरी मिलेगा Aircraft Complex में पहला C295 विमान 2026 तक तयार होने की अमीद है और खासता और से जब हम बात करते हैं कि जो पूरा बेड़ा है वो कब तक तयार होगा तो अंति विमान की जो डिलिवरी है वो अगस्त 2021 तक पूरी होने की अभी तक संभावना जो है वो जताई गई है लेकिन किन माईनू में एक खास है मालवाख विमान जो है C295 आप मतादें इसकी जो वहन शमता है वो करीब 5-10 तन की है और उसी वज़ा से इसको इस शेणी में रखा गया है और जब हम 5-10 तन तक के भाग की बात करते हैं तो यानि खासों से कतर सेनको या उनचास अर्द सेनको को रखने की जो बश्ता है वो आप मान सकते हैं आवगमन जो है उनको लेके यहां पर हो सकता है और अब की जो C295 ह जो 56 विमान होंगे यह आप मतादें भारतिय वायुसेना के जो पुराने एवरोब विमान है उनकी जगा लेंगे और जाहितार पर जो इनके काम है उसमें तो तेजी आएगी और अक्सर हम देखते थे कि जब हमारे देश में जिस तरीके से जब हम बात करते हैं किसी भी तर जो है वो नजरा सकीगे और इसके साथ साथ जब हम बात करते हैं कैसे रक्षा शेत्र में जो आत्म भड़ता है उसको तो बढ़ हवा मिलेगा ही जब हम विमान अपने देश में करेंगे इसके साथ साथ रोजगार के जो अफसर है वो भी निकलेंगे क्योंकि जो एरक्राफ रोजगार की जो अफसर हैं वो इसके जरीए निकल कर सामने आएंगे तो जब रोजगार बढ़ेगा विनिर्मान बढ़ेगा तो इसका सीधा फाइदा कहा होगा वो फाइदा मिलेगा हमारी देश की अर्थवयस्ता को यानि यह जो लाब है वो फलाल अब हमें नजर आ रह